टीम इंडिया के पूर कोच रवी शास्त्री ने एक हैरान करने वाला बयान दिया है उन्होंने कहा कि T20 सिरीज बंद कर देनी चाहिए और सिर्फ वर्ल्ड कप कराना चाहिए भारत की सबसे सफल कोचों में से एक शास्त्री को ये भी लगता है कि खेल प्रेमियों के उत्साँ को देखते हुए जहां तक छोटे प्रारूप की बात है तो सबसे अच्छा तरीका फ्रेंचाईजी क्रिकेट के साथ दो साल में T20 वर्लक अप होगा शास्त्री ने कहा T20 में काफी द्विपक्षिय क्रिकेट हो रहा है मैंने ये पहले भी कहा है यहां तक की जम में भारते टीम का कोच था तब भी ये मेरे सामने हो रहा था ये T20 क्रिकेट फुटबाल की तरह से होना चाहिए जहां आप सिर्फ विश्व कप खेलते हो द्वि से हम नहीं इसलिए मुझे ये भी याद नहीं दुनिया भड़ में फ्रेंचाइजी क्रिकेट खेला जा रहा है प्रतेख देश को अपना फ्रेंचाइजी क्रिकेट खेलने की अनुमती है जो उनका घरहलू क्रिकेट है और फिर हर दो साल में आप एक विश्व कप खेलो लेकिन अब रवी शास्त्री ने चोकाने वाला बयान देकर हर किसी को हैरान कर दिया। तो आप रवी शास्त्री के बयान से कितना सहमत है अपनी राय हमें कमेंट कर बताईए। साथ इस वीडियो को शेर कीजिए और जुड़े ये हैडलाइन स्पोर्स के साथ।